Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम देखेंगे कि nursery लेवल पर nursery स्टैंडर्ड के बच्चे को Fruits Name या एनिमल्स नेम हम किस तरह से तैयार करवा सकते हैं। Fruits Name में हम बच्चे को इस तरह के Fruits Name ही इंट्रोड्यूस करवाएंगे जिससे कि वो आसानी से लिख सके और उनकी स्पेलिंग भी बहुत ही कम हो। Fruit Name में apple, A double P L E, ये बच्चे को अल्फ़ाबेट learn करते वक्त स्टार्टिंग में ही अपने आप याद होता है, तो apple को हम Fruits Name में इंक्लूड जरूर करेंगे। A double P L E, apple. Second इनमें से देखते हैं apple, banana, fig, pear, kiwi, mango, orange and pineapple. अब देखते हैं हम पाइनएप्पल। जब बच्चे को apple की स्पेलिंग याद हो जाती है, वो apple लिख पाता है, तो पाइनएप्पल भी लिखने में उसे आसानी होती है। तो सेकंड नंबर पर हम अपने fruits को रखेंगे पाइनएप्पल, पाइनएप्पल। थर्ड पर, थर्ड नंबर पर हम पिक करेंगे फिग को, F I G, fig. Fig की स्पेलिंग भी बहुत ही छोटी है, इसे बच्चा इजीली मेमोराइज कर सकता है। फोर्थ नंबर पर हम लेंगे mango, M A N G O, mango. Mango की स्पेलिंग याद करवाते वक्त आप इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दें, man and go, mango. Mango फलों का राजा होता है, इसलिए हम मैंगो की स्पेलिंग अपने Fruits Name में जरूर रखेंगे। और लास्ट में फाइव नंबर पर हम रखेंगे orange, O R A N G E, orange. Friends, orange हमने इसलिए इंक्लूड किया है ताकि ये कलर्स नेम में भी बच्चा यूज़ कर सके। जब बच्चे को कलर्स नेम लिखने सिखाते हैं तो orange की स्पेलिंग उसको ऑलरेडी मेमोराइज होती है। Nursery लेवल पर हम बच्चे को Fruits Name इस तरह से तैयार करवा सकते हैं, apple, pineapple, fig, mango, orange. Friends, अगर इनमें से किसी की स्पेलिंग याद करने में या बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ से हम देख सकते हैं पियर या फिर कीवी, इनकी स्पेलिंग भी इजी है, या फिर banana, B A N A N A, ये स्पेलिंग्स भी इजी है। इनसे आप बच्चे को Fruits Name तैयार करवा सकते हैं। I hope कि आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी तो चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.